I am Sudarshan Gupta, Government Excellence Higher Secondary School number one, Shivpuri. प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन यानी inverse trigonometric function.
Chapter second की ही विविध मिसलिनियस का एग्जाम्पल 11, इसमें हमें शो करना है, दर्शाना है sine inverse twelve upon thirteen plus cos inverse four upon five plus tan inverse sixty three upon sixteen equal pi. इसकी वैल्यू पाई है जी, हमें शो करना है। तो इसमें एल एच एस हम लेके चलेंगे। तो एल एच एस में हमने देखा साइन इनवर्स भी है, कॉस इनवर्स भी है और टेन इनवर्स भी है। तो अब ये अलग अलग हैं, या तो साइन होता तो हम sine inverse x plus sine inverse y का फॉर्मूला लगा देते, कॉस होता तो cos inverse x plus cos inverse y का लगा देते, टेन होता तो उसका भी लगा सकते थे। अब ये सारी अलग अलग हैं तो हम क्या करें कि इसको भी टेन में बदलें और इसको भी टेन में बदलें, तो इन्हें हमें टेन में बदलना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टेन में बदलने का फॉर्मूला क्या होता है। तो हम देखते हैं, we know that, यानी हम जानते हैं कि साइन इनवर्स एक्स को टेन में बदलना है, इसका फॉर्मूला क्या होगा। इसके लिए हम आपको आइडिया बताते हैं कि इसके अपॉन में कुछ नहीं है तो अपन इसको वन मान लेंगे और अपने अपने माइंड में सोचेंगे कि साइन में क्या होता है, ट्रायंगल में sine theta equal perpendicular upon hypotenuse, यानी लंब बटे कर्ण। तो इसको यदि हम लंब माने, इसको कर्ण माने, तो हम छोटा सा इधर ट्रायंगल बनाएं तो साइन थीटा का लंब बटे कर्ण होता है, तो जो एक्स हो गया और जो वन हो गया, और बेस निकालना है, आधार निकालना है, तो जो हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, और टेन में बदलना है तो टेन का होता है लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो जो हो जाएगा x upon one minus x square. कितना आसानी से साइन टेन में कन्वर्ट हो गया। तो ये एक्स की जगह पर ट्वेल्व अपॉन थर्टीन है, तो यहाँ पर ट्वेल्व अपॉन थर्टीन के हिसाब से टेन में कन्वर्ट हो जाएगा। ऐसे ही हम कॉस को भी बदलें टेन में, कॉस इनवर्स एक्स को टेन में बदलना है तो वही तरीका, इसका हमने एक छोटा सा ट्रायंगल बनाया। कॉस का होता है आधार बटे कर्ण। तो अब इसमें जी एक्स बीस हो जाएगा, इस वाले में जी परपेंडिकुलर हो गया तो इसमें जी बीस हो गया और जी हाइपोटेनस वन हो जाएगा, और इसमें जी लंब चाहिए परपेंडिकुलर तो one minus x square Pythagoras theorem से आ जाएगा। इसको आप रफ में सॉल्व करके देख सकते हैं, और चूँकि इतनी बड़ी क्लास है ट्वेल्थ, तो इतना तो हम डायरेक्ट कर सकते हैं कि कर्ण के वर्ग में से आधार का वर्ग जाएगा, उसका रूट ले लेंगे तो लंब आ जाएगा, और टेन का होता है लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो इसमें हो जाएगा one minus x square upon x. इस प्रकार से साइन टेन में कन्वर्ट हो जाएगा और कॉस भी टेन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आइए हम इस क्वेश्चन में साइन और कॉस को टेन में कन्वर्ट करें। ध्यान रहे साइन में एक्स की वैल्यू ट्वेल्व अपॉन थर्टीन यानी बारह बटे तेरह रहेगी, और कॉस में जो एक्स की वैल्यू रहेगी वो चार बटे पाँच रहेगी। तो जो एल एच एस है, पहले हम एल एच एस लिख देते हैं, इसके बाद में हम वैल्यू को कन्वर्ट कर देंगे। तो देखें एल एच एस कितना है, sine inverse twelve upon thirteen plus cos inverse four upon five plus tan inverse sixty three upon sixteen. इसमें हम साइन इनवर्स में लिखेंगे तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स। देखें इधर एक्स की जगह पर ट्वेल्व अपॉन थर्टीन लिखेंगे तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन और नीचे अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर यानी ट्वेल्व अपॉन थर्टीन का होल स्क्वायर प्लस कॉस को भी हम टेन में कन्वर्ट करें तो जाएगा tan inverse under root one minus x, इसमें एक्स कितना है फोर अपॉन फाइव का स्क्वायर अपॉन एक्स यानी फोर अपॉन फाइव और tan inverse sixty three upon sixteen direct. जो चूँकि हम फॉर्मूले का यूज कर रहे हैं इसलिए ये ऐसा रहा। हम यहाँ पे जो साइन इनवर्स एक्स है उसको टेन में बदला, अब direct sine inverse twelve upon thirteen को टेन में बदल सकती थी। यहाँ पर sine inverse twelve upon thirteen लिखती तो ट्वेल्व हो जाता लंब और थर्टीन हो जाता कर्ण, तो यहाँ पे ट्वेल्व हो जाता और यहाँ पे थर्टीन हो जाता, तो फिर बीस निकलता थर्टीन और ट्वेल्व के हिसाब से, तो जो लंब बटे कर्ण लंब बटे आधार है वो टेन डायरेक्ट आ जाता। तो वो हम इसमें डायरेक्ट लिख सकते थे। चूँकि हम अभी फॉर्मूले पढ़ रहे हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के, तो हम चाहते हैं कि फार्मूले का यूज करें, इसलिए हमने इसका यूज कर लिया। आप डायरेक्ट इसको चेंज भी कर सकते हैं। डायरेक्ट चेंज समझ में आ रहा है ना कैसे, जैसे हम कॉस को करना चाहें कॉस इनवर्स फोर अपॉन फाइव, तो हमने कॉस इनवर्स एक्स को माना, ये एक्स में लंब बटे आधार, ये आधार बटे कर्ण, कॉस में बीस अपॉन हाइपोटेनस होता है, तो कॉस इनवर्स एक्स को टेन में बदला। आप cos inverse four upon five को ही बदलना टेन में, तो कॉस इनवर्स यहाँ पे अपन लिखेंगे फोर अपॉन फाइव, तो फोर हो जाएगा बेस और फाइव हो जाएगा हाइपोटेनस, तो इससे परपेंडिकुलर निकल आएगा ना, तो वो डायरेक्ट टेन में आएगा, यानी cos inverse four upon five tan में आएगा, तो वो डायरेक्ट वैल्यू लिख देंगे। तो यहाँ पे अपन को निकालना पड़ेगा या फिर यहाँ पे निकालना पड़ेगा, बात बराबर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप चाहें किसी भी तरीके से उसको कर सकते हैं। तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स, ऊपर हमारा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन है और नीचे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं डिनोमिनेटर में, बारह का वर्ग हो जाएगा एक सौ चवालीस और तेरह का हो जाएगा एक सौ उनहत्तर प्लस टेन इनवर्स, ऐसे ही रूट के अंदर इसमें सोलह बटे पच्चीस अपॉन फोर अपॉन फाइव और tan inverse sixty three upon sixteen जे ऐसा ही कैसा रहने देंगे। अब हम टेन इनवर्स ऊपर देखें ट्वेल्व अपॉन थर्टीन और इसका एलसीएम लेंगे तो ये इधर चला जाएगा एक सौ उनहत्तर minus one forty four upon one sixty nine. ऐसे ही इसको टेन इनवर्स इसका एलसीएम लेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव इधर चला जाएगा, twenty five minus sixteen upon twenty five, ये पूरे का एल रूट है, और upon four upon five equal plus है tan inverse sixty three upon sixteen. इसके बाद में tan inverse twelve upon thirteen, इसको हम डायरेक्ट कर रहे हैं, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस जाएंगे तो पच्चीस बचेंगे, पच्चीस का पाँच हो जाएगा वर्गमूल, और एक सौ उनहत्तर का तो तेरह था ही, क्योंकि थर्टीन का स्क्वायर ही वन वो था तो ऊपर हो जाएगा फाइव अपॉन थर्टीन। इसमें इसका हो जाएगा टेन इनवर्स ट्वेंटी फाइव में से सिक्सटीन जाएगा, नाइन बचेगा, नाइन का थ्री तो थ्री अपॉन फाइव हो जाएगा, थ्री अपॉन फाइव अपॉन में फोर अपॉन फाइव। ये कैलकुलेशन है, संभल संभल के कैलकुलेशन करना तो आपका आंसर आसानी से आता जाएगा, आंसर के करीब आप पहुंचते जाएंगे। अब हमने ये थर्टीन से थर्टीन कैंसिल कर दिया, इधर फाइव से फाइव कैंसिल कर दिया, टेन इनवर्स इधर आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन फाइव और इधर आ जाएगा tan inverse three upon four और tan inverse sixty three upon sixteen. चलो इसमें भी अपन ब्रैकेट का उपयोग कर लें। बस अब इस स्टेप के बाद ही अपना कुछ थोड़ी सी टेक्निकल पॉइंट है उस पर आपको ध्यान देना है। इसमें tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगाएंगे तो जे एक्स है और जे वाई है, tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला नॉर्मली अपन क्या लगा देते हैं, tan inverse x plus y upon one minus x y. जब भी अपन को यहाँ पर फॉर्मूला लगाना है और जो न्यूमेरिकल में वैल्यू दी है तो हम ये देखते हैं कि टेन इनवर्स एक्स हो, तो यहाँ पे फॉर्मूला हम थोड़ा लिख देते हैं tan inverse x plus tan inverse y, और यदि इनका प्रोडक्ट है तो इसका pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y, ये फॉर्मूला होता है पाई प्लस का जब एक्स वाई वन से ग्रेटर है, एक्स वाई वन से ग्रेटर क्यों, यहाँ पे माइनस बचेगा तो वन माइनस माइनस यदि एक्स वाई वन से ग्रेटर है तो ये पाई प्लस लग जाता है, और वैसे डायरेक्ट फॉर्मूला होता है tan inverse x plus tan inverse y का equal tan inverse x plus y upon one minus x y जब एक्स वाई वन से लेस है। नॉर्मल में अधिकतर क्वेश्चनों में वन से लेस ही रहता है, कुछ टाइप्स के क्वेश्चन हैं जिसमें प्रोडक्ट वन से ज़्यादा होता है। तो देखना एक्स इसमें दिया बारह बटे पाँच, तो बारह बटे पाँच और बाय दिया है तीन बटे चार, तीन बटे चार, तो चार तिया बारह, ये नौ बटे पाँच आएगा जो कि वन से ग्रेटर है, इसलिए इसमें फॉर्मूला हम पाई प्लस का लगाना पड़ेगा। तो ये ध्यान रहे कि इस, इसमें जो फॉर्मूला हम पाई प्लस का लगाएंगे तो ये आ जाएगा pi plus और tan inverse x plus y, x आपका है बारह बटे पाँच, वाई है तीन बटे चार और वन माइनस एक्स वाई, वही एक्स बारह बटे पाँच और वाई है तीन बटे चार, प्लस हम tan inverse sixty three upon sixteen, ये तो ऐसे ही कैसा लिखते चले जाएंगे। फिर पाई प्लस टेन इनवर्स, इसका एलसीएम लेंगे तो पाँच चौक बीस इसका एलसीएम आएगा, चार का मल्टीप्लाई इधर होगा तो बारह चौक अड़तालीस, ये फोर्टी एट हो जाएगा, माइनस पाँच तिया पंद्रह प्लस है बीच में, अपॉन पाँच चौक बीस, बीस में आएगा तो बीस इधर जाएगा, बीस माइनस बारह ती छत्तीस, और एलसीएम से एलसीएम हमने डायरेक्ट कैंसिल कर दिया, और जिस tan inverse sixty three upon sixteen. अब आगे का स्टेप देखें, पाई प्लस टेन इनवर्स जे सिक्सटी थ्री और जो माइनस का सिक्सटीन, नीचे माइनस का बचेगा और ये प्लस का है सिक्सटी थ्री अपॉन सिक्सटीन। इसी के आगे हम देख लेते हैं, तो हमने देखा कि टेन इनवर्स माइनस में आ गया जी, तो टेन इनवर्स माइनस एक्स क्या होता है, माइनस के टेन इनवर्स एक्स, तो टेन इनवर्स माइनस एक्स होता है माइनस के टेन इनवर्स एक्स, तो वो माइनस बारह आ जाएगा, तो ये माइनस जो प्लस से कैंसिल हो जाएगा, तो जो हो जाएगा आपका pi minus tan inverse sixty three upon sixteen plus tan inverse sixty three upon sixteen, ये कैंसिल हो जाएगा और आपकी वैल्यू पाई आ जाएगी। तो ये आपका पाई इसका आंसर हो जाएगा।
इस प्रश्न का पूरा सॉल्यूशन एक साथ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं।